Hello friends, welcome to doubtbuster. हम पढ़ रहे थे ब्लड कोagulation और इसके प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि ब्लड वेसल्स में जो हेल्दी endothelium सेल्स होती हैं वो कैसे बिहेव करती हैं जब ब्लड वेसल्स में कोई भी ट्रॉमा नहीं होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे जब ब्लड वेसल्स में इंजरी हो जाती है तो क्या-क्या प्रोसेस होती है इन द कोagulation कैस्केड। तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं बोर्ड पे ये जो रेड सेल्स हैं, these red cells are endothelium cells and this is a ruptured endothelium cell and this is also a ruptured endothelium cells. जब इंजरी होती है तो ये endothelium सेल्स रप्चर हो जाती हैं और आप ये जो रेड सेल्स के राइट साइड में आप देख पा रहे हैं ब्लैक बॉर्डर टाइप का, दिस इज़ अ ईसीएम, है ना। और these endothelium cells are now ruptured. It means जो इंजरी साइट है, at the injury site there is no endothelium, है ना। इसका मतलब कि यहाँ पे जो एंटी प्लेटलेटिक प्रॉपर्टी थी endothelium सेल्स में, जो कि platelets को इनहिबिट कर रही थी by the action of different secretions, वो यहाँ पे अब अवेलेबल नहीं है, है ना। इस साइट पे अब कोई भी एंटी प्लेटलेटिक, एंटी थ्रोम्बोटिक कोई भी प्रॉपर्टी प्रेजेंट नहीं है। तो जैसे इंजरी होगी तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा? सबसे पहला स्टेप होता है vascular spasm, vascular spasm और vasoconstriction. So what is the first step? Vasoconstriction. Vasoconstriction means जो ब्लड वेसल्स हैं उनमें कंस्ट्रिक्शन होगा। इट मीन्स जो ल्यूमेन है ब्लड वेसल्स का वो नैरो हो जाएंगी और उससे क्या होगा कि जो blood flow है वो रिड्यूस हो जाएगा एंड ड्यू टू दिस जो blood flow का जो स्पीड है वो डिक्रीज हो जाएगा और कम अमाउंट में ब्लड बाहर रिलीज होगा। So this is the first step. तो वी शुड रिमेंबर कि यहाँ पे endothelium सेल्स रप्चर हुई हैं, तो यहाँ पे नर्व्स भी प्रेजेंट हैं। तो यहाँ पे दो तरह का वेजोकंस्ट्रिक्शंस होता है, है ना। नंबर वन, नंबर वन जो डैमेज्ड नर्व्स हैं, जो डैमेज्ड नर्व्स हैं ये कुछ वेजोकंस्ट्रिक्टर्स रिलीज करती हैं, ये भी कुछ वेजोकंस्ट्रिक्टर्स रिलीज करती हैं जो क्या करती हैं, ये ब्लड वेसल्स की स्मूथ मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, है ना। एज वेल एज जो endothelium सेल्स की जो स्मूथ मसल्स हैं, ओके, जो मसल्स हैं, endothelium cells के आसपास की smooth muscles, they will also produce vasoconstrictors. ये भी वेजोकंस्ट्रिक्टर्स प्रोड्यूस करेंगे और as a result blood vessel contract होगा। तो जब नर्व्स प्रोड्यूस करती हैं तो we say that neurogenic reflex vasoconstriction. इस प्रोसेस को हम कहते हैं Neurogenic Reflex vasoconstriction. और जब डैमेज मसल्स प्रोड्यूस करती हैं vasoconstrictions, then we say myogenic, myogenic vasoconstrictions, myogenic vasoconstrictions. Not only these, जो डैमेज्ड endothelial cells होते हैं वो एक प्रोटीन रिलीज करते हैं। कौन सी प्रोटीन होती है वो? वो होती है Endothelin, है ना। वो कौन सी प्रोटीन होती है? वो होती है Endothelin protein. Damaged endothelium cells produce करती हैं Endothelin प्रोटीन, और ये Endothelin प्रोटीन का फंक्शन क्या होता है? नॉर्मल कंडीशन में जब blood vessel डैमेज नहीं होती तो endothelium cells जो वेजोडायलेटर्स प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी हमने पिछले वीडियो में बात की थी, like nitric oxide and prostacyclin and ADP phosphatase, उनको ये Endothelin डिस्ट्रॉय कर देता है, है ना। तो आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके से तीन मैकेनिज्म से vasoconstriction परफॉर्म किया जाता है। Okay, so now we will see कि नेक्स्ट स्टेप क्या होगा after the vasoconstriction. So after vasoconstriction जो स्टेप होती है blood coagulation कैस्केड में, वो होता है platelet के adhesion का। अब हम देखेंगे कि इस इंजरी साइट पे किस तरीके से platelets आकर के वन बाय वन एडहेयर करेंगी। तो second step is what? Second step is platelets, platelets adhesion, platelets adhesion. तो होता क्या है कि ये जो ruptured endothelium cells हैं ये एक स्पेसिफिक प्रोटीन synthesise करती हैं जिसको हम कहते हैं VW factor. क्या कहते हैं? VW factor. और जहाँ पे इंजरी साइट है, इस इंजरी साइट पे हम देख रहे हैं कि sub endothelial surface एक्सपोज हो गई है, है ना। तो जब sub endothelial surface एक्सपोज हो जाती है तो यहाँ पे बहुत सारे अमाउंट में collagen यहाँ पे पाए जाते हैं। So let us suppose this is a collagen, बहुत ज़्यादा अमाउंट में collagen यहाँ पे प्रेजेंट होता है।
Just after vasoconstriction process ये जो ruptured endothelium cells हैं इनमें क्या प्रेजेंट होता है? इनमें प्रेजेंट होते हैं VW factors. Suppose these blue colour dots are VW factors. और इनकी सिंथेसिस कहाँ होती है? इनकी सिंथेसिस भी रप सॉरी इनकी सिंथेसिस भी endothelium सेल्स में होती है। ओके, तो होगा क्या कि ये जो ruptured endothelium cells हैं ये इस VW factors को रिलीज करेंगे और इन VW factors में प्रॉपर्टी होती है love collagen, they are collagen philic molecules. तो होगा क्या कि these VW factors will come and bind here. इस तरीके से ये एक्सपोज्ड सब एंडोथीलियल सरफेस पे आकर के ये दोनों तरफ से बाइंड हो जाएंगे। As well as remember VW factor के रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं कहाँ पे? Platelets पे। This is a blood vessel suppose, तो यहाँ पे बहुत सारे platelets प्रेजेंट होंगे। Suppose these are platelets, suppose these are platelets. तो होता क्या है कि platelets के सरफेस पे, सेल सरफेस पे receptor प्रेजेंट होता है। किसके लिए? For VW factors. So first let me label them. What are these? These are VW factors. और इनका सिक्रीशन कहाँ से हो रहा है? They are secreted by ruptured endothelium cells. Okay, and for these VW factors there is a receptor which is present on the platelets surface. And इस receptor का नाम क्या है? इस receptor का नाम है Gp1b. What is the name of this receptor? Gp1b, glycoprotein 1b receptor. Okay, तो what happens when this VWF factor, that is VW factor, binds to Gp1b receptor, then the platelet activation process starts. अब क्या होगा, जब Gp1b receptor से VW factors bind करेंगे तब platelet activation का प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो let's see कि what happens further. हमें ये चीज़ नहीं भूलनी है कि इस एरिया में अब कोई endothelium प्रेजेंट नहीं है। It means कि इनके पास में platelets को इनहिबिट करने वाली प्रॉपर्टी खत्म हो चुकी है। तो अब जो ब्लड वेसल्स में जो platelets सर्कुलेट कर रहे हैं वो platelets इस एरिया पे आकर के स्टिक करने की टेंडेंसी रखेंगे, है ना। सो what will happen कि अब platelets यहाँ पर आकर के स्टिक करेंगे और ये VW factors के लिए, VW factors के लिए they have receptors. Okay, So suppose this is a one platelet and this is a receptor, और इस receptor को हमने क्या नाम बोला है, Gp-1b receptor. So now let us zoom this. इस लाइगेंड और receptor के प्रोसेस को थोड़ा जूम करते हैं और देखते हैं कि कैसे platelet एक्टिवेशन होता है। तो सपोज ये platelet है और इस platelet पे receptor प्रेजेंट है और receptor का नाम क्या है, Gp-1b। और होगा क्या कि इस पे आकर के VW factor bind करेगा, और जैसे VW factor आकर के Gp-1b receptor पे बाइंड करता है, होता क्या है कि फर्दर एक्टिवेट करता है ये PLC को, फॉस्फोलाइपेज सी एंजाइम को। और फॉस्फोलाइपेज सी एंजाइम क्या करता है, ये जो फास्फोलिपिड प्रेजेंट है, फॉस्फोलिपिड जो प्रेजेंट है उसको ये कन्वर्ट कर देता है किसमें, ये कन्वर्ट कर देता है एराचिडोनिक एसिड में, एराचिडोनिक एसिड में। And this arachidonic acid is further converted into thromboxane A2, thromboxane A2, and thromboxane A2 is a very popular vasoconstrictor. इसके दो फंक्शन होते हैं थ्रोम्बोक्सेन A2 के, कौन-कौन से? एक ये एक वेजोकंस्ट्रिक्टर है और दूसरा it is a platelet aggregator, platelet aggregator. वहीं हमने देखा था कि एक हेल्दी endothelium cells में क्या प्रोड्यूस होता था, प्रोस्टासाइक्लिन PGI2। वहीं पे prostaglandin, that is prostacyclin, it is a type of prostaglandin. तो वहाँ पे हमने देखा था कि प्रोस्टासाइक्लिन सिक्रीट हो रहा था एक हेल्दी endothelium cells से। वो क्या थे, वो वेजोडायलेटर्स थे। बट जब इंजरी हो गई तो क्या हो रहा है, यहाँ पे वेजोकंस्ट्रिक्टर रिलीज हो रहा है। और कौन सा वेजोकंस्ट्रिक्टर है, थ्रोम्बोक्सेन A2। तो जैसा हमने देखा कि थ्रोम्बोक्सेन A2 जो है इसके पास में platelets को एग्रीगेट करने की, मतलब platelets को एक्यूमुलेट करने की टेंडेंसी है, है ना। तो सपोज अगर किसी पेशेंट में platelets बहुत ज़्यादा अमाउंट में एग्रीगेट होते हैं तो उस पेशेंट को हम क्या देंगे, उस पेशेंट्स को हम दे देते हैं एस्प्रिन। तो एस्प्रिन जो ड्रग है उसका मैकेनिज्म क्या होता है कि देर इज़ अ एंजाइम, वो एंजाइम क्या करता है, इस एराचिडोनिक एसिड को कन्वर्ट करता है थ्रोम्बोक्सेन A2 में। और वो एंजाइम कौन सा है, वो एंजाइम है साइक्लो Oxygenase, cyclooxygenase. और जब aspirin that is a salicylic acid, जब उसे पेशेंट कंज्यूम करता है तो एस्पिरिन का मैकेनिज्म क्या है? एस्पिरिन विल इनहिबिट, एस्पिरिन क्या करता है, इस एंजाइम को इनहिबिट कर देता है। और जब साइक्लोऑक्सीजनेज इनहिबिट हो जाएगा तो क्या platelets थ्रोम्बोक्सिन ए टू को फॉर्म कर पाएंगे? तो आंसर इज नो, क्योंकि अब ये एंजाइम इनहिबिट हो गया। जब एंजाइम ही नहीं है तो एराचिडोनिक एसिड थ्रोम्बोक्सिन ए टू में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा, थ्रोम्बोक्सिन ए टू में कन्वर्ट नहीं हो पाएगा तो प्लेटलेट का एग्रीगेशन रुक जाएगा, platelets एग्रीगेट नहीं हो पाएंगे। तो ऐसे करके जितने यहाँ पे VW factors प्रेजेंट हैं ये सब पे आकर के platelets आकर के बाइंड हो जाते हैं, है ना। तो सपोज सब पे आकर के platelets आकर के बाइंड हो गया, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इसे कहते हैं platelet adhesion. और ये एडहेजन कैसे पॉसिबल हुआ? By the help of ligand that is VW factor and receptor Gp-1b। तो platelet adhesion क्या हुआ? Platelet adhesion is a process कि प्लेटलेट जा करके स्टिक हो रहे हैं एक नॉन प्लेटलेट सरफेस पे, मतलब इस सरफेस पे platelets नहीं प्रेजेंट थे, तो the surface on which there is no platelets, और उस सरफेस पे जा करके अगर platelets बाइंड करें, this process is known as platelets adhesion. और हमने देखा कि कैसे Gp-1b से बाइंड करने के बाद में कैसे प्रोसेस होती है और कैसे थ्रोम्बोक्सिन ए टू रिलीज करता है platelets.